एंटीपीसे विंद्याचल के लापरवाई के चलते जैनगर जुवाडी मोड के पास एश पाइप जैसी घटनाएं कई बार हो चुके हैं जिसकी वज़े से कई बार गाओं वालों को परिशानियों का सामना करना पड़ता है सानिय पाशद और आमजन कई बार जरजर एश पाइप लाइन की शिकायत एंटीपीसी प्रबंधक से कर चुके हैं मगर कोई सुनवाई नहीं होती है सिंग्रवली जिले के एंटीपीसी विंध्याचल का एश पाइप जैनगर जुआडी मोड के पास फटने से सडकों पर राख और मलवा बहने लगा है पहली भी वाड 36 के पारशत प्रेमसागर मिश्रा ने एंटीपीसी विंध्याचल के प्रबंधन को पत्र देकर आउगत कराय था और कई बार अनरोथ किया था कि राख के पाइप के उपर हाइटेंशन लाइट गई हुई है जो अत्यधिक खतरनाक है इसलिए इस पाइप का मेंटिनेंस कराएं हम लोगों के साथ अत्याचार ना करें पारशत प्रेमसागर मिश्रा का कहना है कि हमने कई बार अनरोथ किया लेकिन एंटीपीसी विंध्याचल कुछ सुनने के लिए तैयार नहीं है एंटीपीसी प्रबंधन हम लोगों के उपर घोर अत्याचार कर रहा है जुआडी जैनेगर गाउं के आसपास एश पाइप वो बार बार फट जाती है और इसका राख गाउं में उड़कर जाता है लेकिन एंटीपीसी विंध्याचल प्रबंधन इसके कोई सुध नहीं ले रहा राख भी साफ नहीं कराई जाता एंटीपीसी विंध्याचल के राख से आसपास के ग्रामिल परिशान हो रहे हैं पारशत मिश्रा ने कहा कि इस बार चेताउनी देते हुई कहा कि एंटीपीसी विंध्याचल के जिम्मेदार अग्यकारी इस घटना को संग्यान में लेकर इस जरजर राखड पाइप को तदकाल ही मेंटिनेंस कराएं प्योसने वालेृट के दिकारी नहीं है मैं कहते खर घ्या आछी सी तरह से सही लोगों के साथ मैं हित्याचल कर रहे हैं एक इसके बारे हम जितना भी कम कें अटीपीजी के लिए वह कम होगा क्योंकि मैंने कर्टे कर्टे ठक जा एक किनकी मानेंगे कम मानेंगे क्यों मानेंगे इस समय ही इनको बताएगा जो आने वाला है झाला है